नमस्कार किसान भाईयों तेक्निकल दागर यूटूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो आज हम उड़ने आये हैं मक्की और मक्की के इस प्रकार से उड़ाई की जाती है आपको सही तरीके से कैसे मक्की की उड़ाई करनी है उसके बारे में हम बात करेंग है तो किस प्रकार से आपको मक्की को सही डंग से उड़ना है उसकी आज हम आपको जान करी देंगे तो यहां ड़कन लगा देते हैं और देखिए आप सेटिंग आपको कुछ इस प्रकार से उपर इतनी जगत दोनों साइड में खाली होनी चीए हम आगे की जो आगे की जो एक उधी है उसके अंदर उड़ रहे हैं और इसके साथ में बिये खाद के इसकी सेटिंग आप देख सकते हैं तो अभी हम आपको उडवाई बताएंगे किस प्रकार से आपको उड़ना है और जो फाद और मक्डी जो रेशो है वो आपको इस प्रकार से ध्यान में रखना है और जो गहराई है मक्की की वो कितनी होनी चाहिए उसकी भी हम आपको अभी जानकरी देंगे क्योंकि जो नमी है खेत की उसके इसाफ से आपको जो मक्की की है वो गहराई जो आपको रखनी है क्योंकि अगर खेत के अंदर आपके नमी अगर प्रियाप्त नमी है कि जितनी मक्की की उगने के लिए जितनी मक्की को चाहिए उतनी नमी अगर खेत के अंदर है तब ही आपको मक्की की उराइक करनी है तो मैं आपको दूरी जो है वो बता देता हूं भी कितनी दूरी पर जो है आपको मक्की का जो बीज है वो पढ़ना चाहिए आप एक बार मशीन का एक फेरा फेड लें सिट्रिल का उसके बाद में आप खेद में कुछ इस प्रकार से हाट डाल कर भी देख सकते हैं तो हम मसीन पर बैठ चुके हैं अब आपको यहां से बताएंगे भी बीज कितना जो है वो मसीन के अंदर से गिरारियों से गिर रहा है तो कुछ इस प्रकार से जो बीज है वो गिर रहा है आप देख सकते हैं लो इस प्रकार से आपको मख्य ही का होनी चाहिए और बीज में जोनों पोद बीज की चाहिए और बीक डूनों पोदो इनची डेख सकते हैं भीजिह में कुछ लोग जोए नची में बीज का रखते है हम यहाँ पर फिंच की डूरी फीजिट लाइप की डूरी पोदों की बीच की दूरी एक पिट के आसपास होनी चाहिए तो इन सब चीजों का आपको भी द्यान रखना है तो किसान भायों मिलते हैं आपको किसी अलग तकनीक किसी नई तकनीक के बारे में हम आपको अगली वीडियो में जान कर देंगे मिलते हैं आप उसी अगले वीडियो में तब तक के लिए जेश याराम और सभी अपना त्यान रखें और उराये करते समय इन बातों का मक्की में अवश्यक रूप से त्यान रखें